class 9th के देखिए सभी विद्यार्थियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप सभी की मैं त्रैमासिक परीक्षा की लगातार तैयारी करवा रही हूँ। इसी बीच आप सभी को विषय हिंदी के दो सेट पेपर प्रोवाइड करवाऊंगी, सेट ए और सेट पेपर बी। ठीक है, आप किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हो तो आप ये दोनों सेट पेपर कंप्लीट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट आपको अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और प्रश्नों को अच्छे से समझते हैं। पहला प्रश्न है, द्विगुणन व्यंजन है, इसका राइट ऑप्शन है ड और ठा। जो व्यक्ति अपनी किस्मत खुद रचते हैं उन्हें कहते हैं साहसी। एक दिन भूज का पाठ की विधा है डायरी। धरती शब्द का विलोम शब्द होगा आकाश। दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को कहते हैं संधि। कारक के प्रकार है कितने? आठ। ठीक है, तो ये थे हमारे सही विकल्प। आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लें और अच्छे से आप इनको कंप्लीट करें। चलिए इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न कि रिक्त स्थानों में सही विकल्प का चयन कर लिखिए। पहला प्रश्न है, मेहमान को भोजन में सबसे ज़्यादा डेडेडेस पसंद था, पापड़। दूसरा प्रश्न है, अंतरिक्ष यात्री की उम्र डेडेडेस से अधिक नहीं होनी चाहिए, चालीस वर्ष। तीसरा प्रश्न है, रन फॉर यूनिट मैराथन दौड़ डेडेडेस किलोमीटर लंबी थी, पाँच। चौथा प्रश्न है, यहाँ तो पूर्णमासी के डेडेडेस के समान है चांद। सतपुड़ा के घने जंगल डेडेडेस में डूबे हुए से नदी। दुष्ट व्यक्तियों के साथ साथ आदर्श डेडेडेस भी होते हैं प्रणेता। ठीक है, तो ये थे हमारे रिक्त स्थान। आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लें, अच्छे से आप इन प्रश्नों को कंप्लीट करें। चलिए तो अगले प्रश्न को और आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में हमारी सही जोड़ी बनाइए। तो सही जोड़ी में यहाँ पे मैंने नंबर डाल दिए हैं। चलिए मिलान कर लेते हैं। दुर्लभ की जोड़ी रहेगी कठिनता से प्राप्त, कबीरदास की जोड़ी रहेगी सख्या एवं शब्द, सम्मानीय की जोड़ी रहेगी आदर योग्य, मृतिका की जोड़ी रहेगी मिट्टी, दो बैलों की कथा इसकी जोड़ी रहेगी मुंशी प्रेमचंद्र और जहरीला की जोड़ी रहेगी सांप। ठीक है, चलिए तो जोड़े हमने कंप्लीट कर लिए। आप स्क्रीनशॉट ले और अच्छे से कंप्लीट करें। इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न है, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। ठीक है, इसका पहला आंसर देखते हैं कि हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। सूरज का ब्याह कविता में सुहाग के गीत कौन गा रहा है?
रामधारी सिंह दिनकर। भारत के अंतरिक्ष केंद्र का नाम क्या है? I R S O. Bansidhar को किसकी नौकरी मिल गई थी? दरोगा की। और झूरी के बेलों के नाम लिखे हीरा और मोती। वात्सल्य रस का स्थायी भाव क्या है? तो वात्सल्य रस का स्थायी भाव है वत्सल, ठीक है। चलिए तो आप स्क्रीनशॉट ले अच्छे से कंप्लीट करें। इसके बाद में अगला प्रश्न सत्य असत्य। य र ल व उष्म व्यंजन है तो ये असत्य है। कबीरदास की भाषा सद्दू ककड़ी है तो ये असत्य है। हरी घास पर चलना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है तो ये असत्य है। अड़ियल शब्द का अर्थ हट्टी है तो ये सत्य है। धोखो, धोखे से सफलता पाना सम्मानजनक होता है तो ये असत्य है। हेलन केलर को तैराकी का बहुत शौक था तो ये भी सत्य है, ठीक है। तो हमने सत्य सत्य कंप्लीट कर लिए है। आपके ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न थे, ठीक है, एक एक नंबर वाले प्रश्न जो कि हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। अब आपके दो दो नंबर वाले, तीन नंबर वाले, पाँच नंबर वाले प्रश्न स्टार्ट होते हैं। तो देखिए, जल के भीतर से वृद्ध मछली ने सभी जीव जंतुओं से क्या कहा है? सतपुड़े के घने जंगल कविता की चार पंक्ति लिखिए। मानसिक वेतन को पूर्णमासी का चांद क्यों कहा गया है? कंठ से उच्चारित होने वाले वर्ण लिखिए। आप अपने घर में किस किस प्रकार के अनुशासन का पालन करते हैं? पर्यायवाची शब्द की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। समास की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। पेड़ पौधे हमारे लिए किस प्रकार फायदेमंद है, ठीक है। पुराने ज़माने में पत्र संचार के कौन कौन से माध्यम थे? कारक की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है। चलिए तो आप स्क्रीनशॉट आपने हर एक प्रश्न का अच्छे से ले लिया होगा। अगले प्रश्न को आगे चलते हैं कि तत्सम अथवा तद्भव शब्द की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। अंतरिक्ष में यात्री कैसे चलते हैं और क्या खाते हैं? निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए। पहला है अंगूठा दिखाना, दूसरा है तिल का ताड़ बनाना, अंधे की लाठी, ठीक है। इसमें से आपको तीन ही करने हैं, ठीक है। पत्नी शाम गुजिया इन संज्ञा शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। आज सुबह से उठकर आपने क्या किया लिखिए, ठीक है। चलिए ये आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस है। ये अपठित गद्यांश से नी, इसको ध्यान से पढ़कर नीचे गए दिए गए प्रश्नों को कंप्लीट करने हैं। इसके बाद में आवेदन पत्र, ठीक है, बुक बैंक से पुस्तकें प्राप्त करने के लिए। इसके बाद में तेईसवां प्रश्न, इसमें दिया गया है निबंध, ठीक है। आप।